Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं vincy premier league T10 match जो खेला जाएगा botanical garden rangers versus La Soufriere hikers के बीच में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से चेंजेस हो सकते हैं, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। सो अगर आप लोग नए हैं सो आप हमारे साथ Telegram Channel पर जुड़ जाइए। ये हमारा Telegram Channel है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में भी शेयर कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा, सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे सो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। आईपीएल आ ही रहा है सो यार मजा आने वाला है, सो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। बात करते हैं यहाँ पर वेन्यू की, सो आर्नोस वेल ग्राउंड में मैच होने वाले हैं और यहाँ पर आज जैसे कल आपने देखा था, कल बारिश से दोनों मैच जो है वो इंपैक्ट रहे थे, लेकिन आज का वेदर जो है वो आ, कल से अच्छा है, लेकिन चांसेस थोड़े से रेन आज के भी हैं। ये आइलैंड में मैचेस होते हैं सो यहाँ पे बारिश ना आती जाती रहती है, लेकिन आज के मैच में मुझे लगता है आपको डिसेंट cricket देखने को मिल जाएगा। बोटेनिकल गार्डन्स की बात करें सो यहाँ पर सेल्वन ब्राउन ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे फ्लेचर के साथ, यहाँ पर हार्पर हैं, कटॉय हैं, डेम्बर हैं, गिब्सन डब्ल्यू, यहाँ पर Samuel, Kesrick William, Larry Edwards, Kimali Williams और राजीन ब्राउन आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। बात करते हैं हाइकर्स की, तो यहाँ पर गेड्रोन पॉप ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे डेस्मंड मलोनी के साथ, फिर डगलस हैं, लुइस हैं, होज हैं, यहाँ पर थॉमस हैं, जेलेन हैं, यहाँ पर वॉल्टर्स हैं, स्मॉल, ओजे मैथ्यूज और बिब्बी आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। बात करते हैं Fan2play की, सो यहाँ पर Fan2play में आईपीएल लीडर बोर्ड आ रहा है जिसमें 12 विनर जाएंगे और जो विनर होंगे वो जाएंगे वर्ल्ड कप फाइनल देखने ऑस्ट्रेलिया में, all expense paid trip. So अगर आप इंटरेस्टेड हैं वर्ल्ड कप फाइनल देखने में सो यहाँ पर आप लीडर बोर्ड Fan2play पर जरूर खेल लेना, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, FORTUNE रेफर कोड है। बात करते हैं बोटेनिकल गार्डन्स की, तो यहाँ पर सेल्वन ब्राउन ओपन करेंगे। लास्ट मैच में आते ही आउट हो गए थे और मैंने कल की वीडियो में भी आपको यही बोला था कि ये ऐसा ही खिलाड़ी है, हर बॉल पे छक्का मारने की ट्राई करता है, सो बहुत केसेस में जल्दी आउट हो जाता है, आते ही आउट हो जाता है, लेकिन जब चल जाता है सो आपको ये बहुत अच्छे पॉइंट्स भी दे सकता है, एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन जाती है स्मॉल लीग में। और ग्रैंड लीग में अगर बहुत रिस्क लेने का मन है कि यार एक ऐसा प्लेयर बताओ कि जो आर हो या पार हो, सो आप सेल्वन ब्राउन को captain vice captain grand league में ट्राई कर सकते हैं। आंद्रे फ्लेचर की बात करें सो बेस्ट चॉइस रहेगी स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की। ओपन करते हैं यहाँ पर vincy T10 के लिए बेस्ट बैट्समैन यहाँ पर रहेंगे और प्लस ये बॉलिंग भी कर लेते हैं, कल नहीं करी थी लेकिन यहाँ पर ये कर लेंगे तो आपके लिए एक अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बन जाती है। When Harper की बात करें सो वन डाउन बैटिंग करेंगे, सेंसिबल बैट बैटर हैं जो आपको इनिंग्स बिल्ड करके दे देते हैं और प्लस विकेट कीपिंग के पॉइंट दे देंगे। सो आपके लिए एक अच्छी पिक बन जाएगी विकेट कीपिंग सेक्शन से। कटोए की बात करें सो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, कल के मैच में भी दो विकेट निकाल के गए हैं, गया है और सेकंड डाउन या थर्ड डाउन तक बैटिंग करके दे देंगे। सो एक अच्छे ऑलराउंडर रहते हैं किरण कटोए भी। डेम्बर की बात करें, काफी कम सिलेक्शन है, एक अच्छा ऑलराउंडर मैं कहूंगा इनको। लास्ट कल के मैच में थोड़े रन पड़ गए थे एक ओवर में, लेकिन अच्छा बॉलर है, प्लस लोअर ऑर्डर में हिटिंग भी करके दे देगा। सो एक अच्छा ऑलराउंडर आपके लिए रहता है। ई गिब्सन कल का मैच खेले थे लेकिन ज्यादा कुछ किया नहीं, ना बैटिंग आई ना बॉलिंग करी। सो मैं ग्रैंड लीग में ही रिकमेंड करूंगा। सैम्यूल की बात करें, अगेन लास्ट मैच में कुछ खास करने का मौका इनको भी नहीं मिला, लेकिन ये प्लेयर ठीक है, अगर आप इन्हें ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आपको ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, लेकिन वही बात है, इनको बॉलिंग कम कराई जाती है और बैटिंग भी कभी कभी नहीं आती है। लेकिन यहाँ पर टी टेन मैच में ऐसा ही होता है कि कभी कभी क्या होता है कि जिस प्लेयर को मौका ज़्यादा नहीं दे रहा होता दिया होता ना, अचानक से उसको बॉलिंग करवा देते हैं। ये चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है टी टेन मैचेस में। सो डब्ल्यू सैम्यूल आपके लिए एक अच्छी ग्रैंड लीग की पिक बन सकती है। कैजरिक विलियम इंपॉर्टेंट रहेंगे स्मॉल लीग में, आप चाहें तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं, वेस्ट इंडीज के प्लेयर हैं और अच्छा ऑलराउंडर है जो यहाँ पर vincy premier league में ये बैटिंग में भी अच्छे रन बना लेते हैं और बॉलिंग भी करते हैं और डेथ में बॉलिंग करते हैं। सो किसी भी मैच में तीन चार विकेट भी निकाल सकते हैं। सो ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत बढ़िया चॉइस और इवन स्मॉल लीग में भी आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। लैरी एडवर्ड की बात करें सो स्टार्टिंग में ही अपने दो ओवर करवा देते हैं, बॉलिंग अच्छी अच्छी करते हैं, इकोनॉमिकल बॉल बॉलर हैं और यूजुअली विकेट एक आधा निकाल जाते हैं, अदरवाइज इकोनॉमी वाले पॉइंट्स आपको दे जाते हैं और प्लस ये लोअर ऑर्डर में बैटिंग भी कर सकते हैं। सो एक आपके लिए डिसेंट पिक बन जाती है। किमाली विलियम्स की बात करें सो फास्ट बॉलर है, लास्ट मैच में कोई खास बॉलिंग नहीं करी। इनका यही रहता है कि दो तीन मैच आप में पिटाई हुई, फिर एक आधे मैच में विकेट मिल जाता है। स्टार्टिंग में ओवर करते हैं एक ओवर, और अगर वो अच्छा चला जाए तो दूसरा भी तभी कर लेते हैं, अदरवाइज फिर डेथ में बॉलिंग करते हैं। सो एक डिफरेंशियल पिक आपके लिए बन सकती है अगर आप फास्ट बॉलर को ट्राई करना चाहते हो। राजीन ब्राउन की बात करें तो राजीन ब्राउन की बात करें सो ये आ, कोई खास बॉलर नहीं है, लेकिन ये विकेट्स ले जाता है। आ, ये इनकी पिटाई बहुत होती है, लेकिन ये विकेट्स ले जाते हैं। कल भी ऐसा ही हुआ था कि एक ओवर में पिटाई बहुत हुई लेकिन एक विकेट मिल गया। सो ये फैंटेसी के हिसाब से पॉइंट्स दे जाते हैं। सो उस हिसाब से ये काफी बॉलर से बेटर पिक बन जाते हैं और लोअर ऑर्डर में आके आपको थोड़ी बहुत बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। डेथ बॉलिंग की बात करें तो यहाँ पर केसरिक विलियम्स तो रहेंगे ही और यहाँ पर ब्राउन हो सकते हैं। और यहाँ पर लास्ट मैच में तो कल के मैच में तो कटोई से स्पिन करवा दी थी। सो दूसरा जो बॉलर है वो फिक्स नहीं है, लेकिन विलियम्स तो यहाँ पर केजरिक विलियम्स तो डेथ बॉलिंग करते ही हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें तो यहाँ पर फ्लेचर हैं, कटॉय हैं, डेम्बर हैं, केजरिक विलियम्स और लैरी एडवर्ड्स जो है इनके इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बात करते हैं हाइकर्स की, सो गेड्रॉन पॉप ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। कल जो सेकंड मैच था सिर्फ तीन ओवर का हुआ था, उसमें इकतालीस रन इन्होंने बना दिए थे। अच्छे प्लेयर हैं जो।
कैप्टन भी कर चुके हैं पुराने सीजन में और डिसेंट प्लेयर हैं, सो ओपन करेंगे, सो आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हैं। मलोनी की बात करें सो टीम के कैप्टन है, कल जल्दी आउट हो गए थे, मोस्ट ऑफ द टाइम में जल्दी आउट हो जाते हैं, लेकिन इनमें पोटेंशियल है बड़ी इनिंग खेलने की भी, सो बैटिंग सेक्शन से एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाएगी। डगलस की बात करें सो स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस रहेंगी ये और फ्लेचर। ये डगलस का ये है कि वन डाउन बैटिंग करते हैं, प्लस ये अपने ओवर भी करते हैं, सो यहाँ पर एक हल्का एडवांटेज फ्लेचर के ऊपर इनको ये मिल सकता है कि ये बॉलिंग कर जाएंगे और फ्लेचर ने लास्ट मैच में नहीं करी, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि फ्लेचर कर जाएं, ठीक है, और यहाँ पर डगलस को आज मौका ना मिले। वैसे हर मैच में दो ओवर मोस्टली करते ही हैं और विकेट ले जाते हैं और बहुत अच्छी हिटिंग भी करते हैं। आप इनका एवरेज भी देखोगे तो 35 का बैटिंग से एवरेज है, 25 विकेट भी हैं। आप देखोगे बड़े से बड़े प्लेयर इतने विकेट नहीं ले पा रहे हैं, लेकिन ये प्लेयर स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग हो या कैप्टन वाइस कैप्टन आप कर सकते हो। आ, बात करें लुइस की, सो सेकंड डाउन बैटिंग करते हैं, प्लस अपने ओवर दो ओवर भी आपको करके देंगे, आपके लिए एक अच्छी चॉइस बन जाएगी स्मॉल लीग में भी कैप्टन वाइस कैप्टन की, और ग्रैंड लीग में इन्हें जरूर कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर लेना क्योंकि प्लेयर बहुत अच्छा है और सेकंड डाउन बैटिंग करता है और आपको ओवर भी अपने दो ओवर पूरे करके देगा, सो उस हिसाब से काफी अच्छी पिक बन जाएगी। होज की बात करें सो अगेन एक इंपॉर्टेंट प्लेयर, इनके जो ये है ना डगलस हो गया, लुइस हो गया, होज हो गया, ये इंपॉर्टेंट है तीनों के तीनों, क्योंकि ये बॉलिंग से भी कॉन्ट्रीब्यूशन देते हैं और बैटिंग से भी कॉन्ट्रीब्यूशन देते हैं। थॉमस की बात करें सो थॉमस जो है आपको आ, मैं ग्रैंड लीग में ही ज़्यादा रिकमेंड करूंगा, इनको ज़्यादा मौका देते नहीं है, लेकिन ये बैटिंग बॉलिंग सब कर लेते हैं, इवन विकेट कीपिंग भी कर लेते हैं, आ, लेकिन इनको इतना मौका नहीं मिलता, सो मैं ग्रैंड लीग में ही रिकमेंड करूंगा, स्मॉल लीग में उतना नहीं। वॉल्टर्स की बात करें, इनको बैटिंग से प्रमोशन मिल सकता है किसी भी मैच में, लेकिन टॉप ऑर्डर काफ़ी ज़्यादा सॉर्टेड नजर आ रहा है, आ, सो ग्रैंड लीग में ही रिकमेंड करूंगा, स्मॉल लीग में काफ़ी रिस्की बन जाते हैं। आ, बात करें जेरमी लेन की, सो आपको बॉलिंग करके देते हैं, प्लस आपको लोअर ऑर्डर में बैटिंग भी करके दे देंगे, सो एक अच्छा ऑलराउंडर आपके लिए बन जाते हैं। स्मॉल नाइजल स्मॉल की बात करें, ऑफ स्पिन करते हैं और विकेट टेकिंग एबिलिटी है, लेकिन मोस्टली मोस्टली इन्हें या तो ओवर एक आधा मिलता है और कभी कभी वो भी नहीं मिलता है, लेकिन यह है कि किसी भी मैच में सरप्राइज जरूर कर सकते हैं अपनी ऑफ स्पिन से, सो ग्रैंड लीग में आप इन्हें एज अ नॉर्मल प्लेयर जरूर कंसीडर कर सकते हैं। ओजे मैथ्यूज की बात करते हैं, ओजे मैथ्यूज जो है इन इस टीम का विकेट टेकिंग बॉलर है। इन्हें कभी कभी क्या करती है टीम जो है ना एंड के ओवर में लगा देती है, मतलब लास्ट सीजन ऐसे ही होता था कि एंड में आके ओजे मैथ्यूज आ गए और अपनी स्पिन से विकेट ले जाते थे, सो उस हिसाब से कंसिडर करते हुए इंपॉर्टेंट है आ, कि एंड में आके ओवर्स कर जाते हैं। आ, वैसे बॉलर कोई बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन क्योंकि एंड में ओवर्स करवा देते थे लास्ट सीजन इनको और वहां पर ये विकेट ले जाते थे। बीबी की बात करें तो बीबी का सिलेक्शन काफी कम है, लेकिन एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन जाएगी। अगर प्रॉपर फास्ट बॉलर की बात करें तो बीबी एक अच्छा बॉलर है जो तेज स्पीड से डालता है और आप इनको अपनी स्मॉल लीग में भी कंसीडर कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो इनका टॉप फाइव काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर पोप है, मलोनी है, डगलस है, लुइस और होज जो है इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं।
Small league captain vice captain की बात कर लें तो फ्लेचर और डगलस ही होंगे मेजोरिटी स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन। कुछ अलग करना है सो यहाँ पर लुइस और कैसरिक विलियम्स को भी कैप्टन वाइस कैप्टन आप कर सकते हो। ग्रैंड लीग की बात करें सो लुइस अगेन यहाँ पर आएंगे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, डगलस भी आप कर सकते हो और यहाँ पर अगर बहुत ज्यादा रिस्क लेना है तो सेलवान ब्राउन। आपने टी टेन मैचेस में क्या करना है, देखो बहुत ज्यादा ग्रैंड लीग में ना कैप्टन रिस्की नहीं बनाने हैं, क्योंकि क्या होता है कि यहाँ पर जो गिने चुने प्लेयर ही होते हैं जो सब चीजें आपको कैप्टन वाली परफॉर्मेंस देकर चलते हैं। सो लोग बहुत ज्यादा रिस्क ले लेते हैं कि यार इस प्लेयर को बना लेते हैं, अब वो उसमें उतनी काबिलियत ही नहीं होती कि वो हर मैच में उतने ज्यादा कैप्टन वाले पॉइंट्स देगा। यहाँ पर मोस्ट ऑफ द टाइम जो टॉप प्लेयर है ना वो ही कैप्टन वाले पॉइंट्स देता है। सो आप उन्हीं पे ही मल्टीपल टीम्स में आप उन प्लेयर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं, जैसे इवन फ्लेचर को कर सकते हो, डगलस को कर सकते हो, लुइस को कर सकते हो। सो ये जो प्लेयर्स हैं आप इन्हें ग्रैंड लीग में भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। चलिए चलते हैं dream11 team की तरफ। सो हमारे पास विकेट कीपिंग सेक्शन में तीन ऑप्शन है, पॉप है, हार्पर है, सेलवान ब्राउन है। सो यहाँ पर पॉप जो है लास्ट मैच में अच्छा खेल के आ रहे हैं, इंपॉर्टेंट भी हैं, ओपन करते हैं। सो मैं इनके साथ जा रहा हूँ। यहाँ पर हार्पर एक अच्छी डिफरेंशियल पिक है और अगर रिस्क लेना है, अगर आप ऐसे कोई कॉन्टेस्ट खेल रहे हो seven member eleven member mini grand league, so आप उसमें सेलवान ब्राउन को भी ट्राई कर सकते हो। ये जीरो पर आउट हो गए थे, बट मैंने हमेशा ही बताया कि ये ऐसा ही खिलाड़ी है, ये आते भी आउट हो जाता है, लेकिन अगर ये दस बॉल भी टिक गया तो तीस चालीस रन भी आपको बनाकर दे सकता है। तो उस हिसाब से आप इनको भी ट्राई कर सकते हो अगर रिस्क लेना चाहते हो तो। मैं अभी के लिए पॉप के साथ गया हूं। बैटिंग सेक्शन में जो दो खिलाड़ी मैं लूंगा ही लूंगा वो है यहाँ पर फ्लेचर और होज के साथ मैं गया हूं। यहाँ पर मैं डेम्बर के साथ गया हूं क्योंकि बॉलिंग प्लस बैटिंग मुझे दोनों करके दे देते हैं। और मैंने यहाँ पर मलोनी के साथ गया हूं जो ओपन कर रहे हैं, आप चाहें तो मलोनी को ड्रॉप करने का रिस्क भी ले सकते हैं। यहाँ पर थॉमस हैं, गिब्सन है, वॉल्टर्स हैं और सैमुअल्स अगर खेलते हैं। सो ये सब आप ग्रैंड लीग में एज अ नॉर्मल प्लेयर एक एक करके रोटेट कर सकते हैं अगर चाहते हैं तो। यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में बात कर लेते हैं। सो यहाँ पर जो दो प्लेयर होंगे मेरे पास वो है कटॉय और यहाँ पर डगलस, दोनों के साथ मैं गया हूँ। एक पिक जिनका सिलेक्शन बहुत कम हो गया है क्योंकि लास्ट मैच में माइनस में पॉइंट दे गए थे, वो है लुइस, लेकिन ये बहुत शानदार खिलाड़ी है, तो मैं इनको अपनी टीम में ज़रूर लेकर चलूंगा। यहाँ पर हमारे पास जो ऑप्शन आ जाते हैं वो है यहाँ पर ब्राउन आप ले सकते हो, आप किसी एक बैट्समैन को ड्रॉप करके यहाँ पर डेम्बर या फिर मलोनी को ड्रॉप करके आप यहाँ पर ब्राउन भी ले सकते हो। और एक जो छुपी हुई पिक है वो है ओजे मैथ्यूज, सिलेक्शन बहुत कम है लेकिन जैसा मैंने बताया ये मोस्ट ऑफ द टाइम इसे कैप्टन एंड में ओवर दे, दे देता है और ये विकेट निकाल लेता है, सो ट्राई कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर लुइस के साथ मैं गया हूँ, आप चाहें तो यहाँ पर ब्राउन, सैमुअल या ओजे मैथ्यूज को भी कंसीडर कर सकते हैं, स्पेशली ब्राउन और ओजे मैथ्यूज। बॉलिंग सेक्शन में आ, जिसको मैं लेकर सबसे पहले जाऊंगा वो है मेरे आ, ये है कैसरिक विलियम्स। बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन देंगे, इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ पर जो दूसरी पिक मैंने ली है वो मैंने ली है यहाँ पर लेन की, जेरमी लेन के साथ मैं यहाँ पर गया हूँ। और जो तीसरी पिक है उसमें मैंने लैरी एडवर्ड्स को लिया है। यहाँ पर बीबी एक काफ़ी अच्छी जो है डिफरेंशियल खिलाड़ी है, किमाली विलियम्स भी अपने दो ओवर कोटा के करते हैं, सो उनको भी ले सकते हो। स्मॉल की बात करें सो यहाँ पर स्मॉल जो है बॉलिंग जो है ठीक करते हैं, लेकिन इनको मौका कम मिलता है। अगर यहाँ पर आर विलियम्स खेलते हुए नजर आ जाए ना, ये बॉलर काफ़ी अच्छा है, ये आपको विकेट्स निकाल के दे सकता है। सो अगर आर विलियम्स आपको खेलते हुए नजर आ जाए, ये आपकी टीम में होने चाहिए। स्ट्रॉ की बात करें, ये भी अगर खेलते हैं तो एक अच्छा बॉलर है जो स्टार्टिंग में ओवर करता है और लास्ट सीजन इन्होंने अच्छी बॉलिंग करी थी, सो आप इनको कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन अगर आर विलियम्स खेलते हैं सो इनको अपनी टीम में लेने की कोशिश जरूर करें, ठीक है। सो ये रहेगी मेरी स्मॉल लीग की टीम। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं। सो यहाँ पर फ्लेचर हैं, डगलस हैं, लुइस हैं, इवन कटॉय हैं और कैजरिक विलियम्स हैं, आप इनमें से कर सकते हो। मैंने जो है अपनी कैप्टनशिप जो दी है वो है डगलस को, वाइस कैप्टन मैंने बनाया है फ्लेचर को। आप रिवर्स भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर डगलस के साथ गया हूँ एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन गया हूँ मैं फ्लेचर के साथ। सो ये बन रही है मेरी स्मॉल लीग की टीम। ग्रैंड लीग की टीम्स की बात कर लेते हैं। उससे पहले जो है Fan2play ऐप की भी टीम दिखा देता हूँ मैं आपको। सो Fan2play ऐप में यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन में पोप जो है नहीं गिवन है, वो उन्होंने दिया है बैटिंग सेक्शन में। सो सेलवान ब्राउन को मैंने लिया है मैंने विकेट कीपिंग में और यहाँ पर मलोनी को ड्रॉप कर दिया है और बाकी टीम जो है वो सेम बन रही है। सो यहाँ पर क्रेडिट का इशू नहीं है, लीडर बोर्ड आ ही चुका है आईपीएल का। सो ज़रूर खेलें, लिंक डिस्क्रिप्शन में FORTUNE रेफर कोड है, उसके थ्रू डाउनलोड कर लीजिएगा। बात करते हैं यहाँ पर ग्रैंड लीग टीम्स की। सो ये मेरी ग्रैंड लीग टीम नंबर वन है। इसमें मैंने यहाँ पर सेलवान ब्राउन को रखा है विकेट कीपिंग में और मलोनी को ड्रॉप करके यहाँ पर मैंने ओजे मैथ्यूज को रख लिया है, ठीक है। और यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन में ही मेरे पास बीबी आ गए हैं। सो ये काफ़ी अच्छी जो है ग्रैंड लीग की टीम नजर आ रही है। यहाँ पर डगलस को कैप्टन और वाइस कैप्टन मैंने लुइस को किया है। जो सेकंड टीम बनाई है उसमें मैंने जो है फ्लेचर को कैप्टन रखा है और डगलस को वाइस कैप्टन रखा है। इसमें वेन जो हार्पर हैं उनको मैंने अपने विकेट कीपिंग सेक्शन में रख लिया है और यहाँ पर डब्ल्यू सैमुअल और नाइजल स्मॉल को भी रखा है मैंने अपनी टीम में। सो ये रहेगी मेरी ग्रैंड लीग की टीम नंबर टू। आप क्या कर सकते हैं, आप मल्टीपल टीम्स बना सकते हैं और जो फोकस है वो बेस्ट प्लेयर पर ही करना है। आपने बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है कि आप आ, कि यार इस प्लेयर को कोई नहीं ले रहा है सो मैं इसको डायरेक्ट कैप्टन बना लूँ। आप कम सेलेक्टेड वाले प्लेयर को एज अ टीम में रख सकते हैं, लेकिन जो कैप्टन है ना वो टी टेन मैचेस में स्ट्रॉन्ग प्लेयर को ही बनाओ तो आपकी अच्छी रैंक आ जाएगी, ठीक है। सो ये चीज़ आप कर सकते हैं। सो ये रहेगी स्मॉल लीग की टीम। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, सो टेलीग्राम पर जुड़ना मत भूलना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको काफी पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, आ, कमेंट करके बताओ आप किसको कैप्टन बनाने वाले हो और क्या आप vincy premier league पहले से खेलते हो या आप पहली बार ये फॉलो कर रहे हो, कमेंट करके जरूर बताना। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। Thank you guys.